शिव बाबा याद है ना? और ब्रह्मा बाब ने बच्चों को निमित भव का वर्दान दे कर विल किया एक होती है अपने पुरिशार्थ की पावर और यह है परमात्म विल दवारा पावर्स की प्राप्ती यही प्रभु वर्दान आपको चला रहा है जिन विशेस निमित बच्चों ने प्राप्त विल को अच्छी तरह कारिये में लगाया उसी के कारण आज ब्राह्मन परिवार वृधी को पाता जा रहा है फिर बाबा ने कहा जो सब कुछ प्राप्त होते हुए भी त्याग करे वह है सच्चा त्याग समय अनुसार या समस्याओं के अनुसार त्याग करना यह स्व्रेष्छ त्याग नहीं है इसलिए देखो नंबर वन त्याग का एग्जेंपल ब्रह्मा बाप बना तन मन्धन संबंध सर्व प्राप्ती होते हुए भी त्याग किया न इसी त्याग ने संकल्प शक्ती की सेवा का विशेस पार्ट बजाया जिस शक्ती से ही नए नए बच्चे फास्ट गती से वृधी को पा रही है तो जैसे ब्रह्मा बाप के त्याग तपस्या और सेवा का बल आप बच्चों को मिल रहा है ऐसे हर एक बच्चा अपने त्याग तपस्या का वाइब्रेशन विश्व में फैलाए और लास्ट में बाबा ने कहा अब तुम्हें विश्व परिवर्तन का वायुमंडल बनाना है लेकिन इसके लिए तुम्हें एक कागरता का अभ्यास बढ़ाना होगा एक कागरता की शक्तियों दवाराही वायुमंडल बना सकते हो हल्चल में कभी भी पावर्फुल वाइब्रेशन नहीं बन सकते अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्ताहर से मुरली का सार ब्रह्मा बाप समान त्याग तपस्या और सेवा का वाइब्रेशन विश्प में फैलाओ आज समर्थ बाप दादा अपने समर्थ बच्चों को देख रही है आज का दिन स्मृती दिवस सो समर्थ दिवस है आज का दिन बच्चों को सर्व शक्तियां विल में देने का दिवस है दुनिया में अनेक प्रकार की विल होती है लेकिन ब्रह्मा बाप ने बाप से प्राप्त हुई सर्व शक्तियों की विल बच्चों को की ऐसी अलोकिक विल और कोई भी कर नहीं सकते हैं बाप ने ब्रह्मा बाप को साकार में निमित बनाया और ब्रह्मा बाप ने बच्चों को निमित भव का वर्दान दे विल किया यह विल बच्चों में सहज पावर्स की अनुभूती कराती रहती है एक है अपने पुरुश्यार्थ की पावर्स और यह है परमात्म विल दवारा पावर्स की प्राप्ति यह प्रभु देन है प्रभु वर्दान है यह प्रभु वर्दान चला रहा है वर्दान में पुरुशार्थ की महनत नहीं लेकिन सहज और स्वत्य निमित बनाकर चलाते रहते हैं सामने थोड़े से रहे लेकिन बाप दादा दवारा विशेस ब्रह्मा बाप दवारा विशेस बच्चों को यह विल प्राप्त हुई है और बाप दादा ने भी देखा कि जिन बच्चों को बाप ने विल की उन सभी बच्चों ने उस प्राप्त विल को अच्छी तरह से कारिये में लगाया और उस विल के कारण आज यह ब्राह्मन परिवार दिन प्रति दिन बढ़ता ही जाता है बच्चों की विशेस्ता के कारण यह व्रिधी होनी थी और हो रही है बाप दादने देखा कि निमित बने हुए और साहत देने वाले दोनों प्रकार के बच्चों की दो विशेस्ताईं बहुत अच्छी रही पहली विशेस्ता चहे स्थापना के आधी रत्न, चहे सेवा के रत्न, दोनों में संगठन की यूनिटी बहुत बहुत अच्छी रही किसी में भी क्यों, क्या, कैसे यह संकल्प मात्र भी नहीं रहा दूसरी विशेस्ता एक ने कहा, दूसरे ने माना यह एक्स्ट्रा पावर्स के विल के वायुमंडल में विशेस्ता रही इसलिए सर्व निमित बने हुई आत्माओं को बाबा बाबा ही दिखाई देता रहा बाप दादा ऐसे समय पर निमित बने हुए बच्चों को दिल से प्यार दे रही है बाप की कमाल तो है ही, लेकिन बच्चों की कमाल भी कम नहीं है और उस समय का संगठन यूनिटी हम एक हैं, वही आज भी सेवा को बढ़ा रही है क्यों? निमित बनी हुई आत्माओं का फांडेशन पक्का रहा तो बाप दादा भी आज के दिन बच्चों की कमाल को गा रहे थे बच्चों ने चारों ओर से प्यार की मालाएं पहनाई और बाप ने बच्चों की कमाल के गुणगान गाए इतना समय चलना है यह सोचा था कितना समय हो गया सभी के मुक से दिल से यही निकलता अब चलना है अब चलना है लेकिन बाप दादा जानते थे कि अभी अव्यक्त रूप की सेवा होनी है साकार में इतना बड़ा होल बनाया था बाबा के अती लाडले डबल विदेशी आये थे तो विशेश डबल विदेशीयों का अव्यक्त पालना दवारा अलोकिक जन्म होना ही था इतने सब बच्चों को आना ही था इसलिए ब्रह्मा बाप को अपना साकार शरीर भी छोड़ना पड़ा डबल विदेशियों को नशा है कि हम अव्यक्त पालना के पात्र हैं ब्रह्मा बाप का त्याग ड्रामा में विशेस नोंधा हुआ है आदी से ब्रह्मा बाप का त्याग और आप बच्चों का भाग्य नोंधा हुआ है सबसे नंबर वन त्याग का एक्जेम्पल ब्रह्मा बाप बना त्याग उसको कहा जाता है जो सब कुछ प्राप्त होते हुए त्याग करे समय अनुसार, समस्याओं के अनुसार त्याग स्रेष्ठ त्याग नहीं है शुरू सही देखो, तन, मन्धन, संबंध, सरू प्राप्ति होते हुए त्याग किया शरीर का भी त्याग किया सब साधन होते हुए, स्वयम पुराने में ही रहे साधनों का आरंब हो गया था, होते हुए भी साधना में अटल रहे यह ब्रह्मा की तपस्या आप सब बच्चों का भाग्य बना कर गई ड्रामा अनुसार ऐसे त्याग का एक्जेम्पल रूप में ब्रह्मा ही बना और इसी त्याग ने संकल्प शक्ती की सेवा का विशेस पाल्ट बनाया जो नए नए बच्चे संकल्प शक्ती से फास्ट ब्रीधी को प्राप्त कर रही है तो सुना ब्रह्मा की त्याग की कहानी ब्रह्मा की तपस्या का फल आप बच्चों को मिल रहा है तपस्या का प्रभाव इस मदुबन भूमी में समाया हुआ है साथ में बच्चे भी हैं, बच्चों की भी तपस्या है, लेकिन निमित तो ब्रह्मा बाप कहेंगे जो भी मदबन तपस्वी भूमी में आते हैं, तो ब्रह्मन बच्चे भी अनुभव करते हैं कि यहां का वायुमंडल, यहां के वाइब्रेशन सहज योगी बना देते हैं योग लगाने की मेहनत नहीं, सहज लग जाता है और कैसी भी आत्माएं आती हैं, वे कुछ न कुछ अनुभव करके ही जाती है ज्यान को नहीं भी समझते, लेकिन अलोकिक प्यार और शांती का अनुभव करके ही जाते हैं कुछ न कुछ परिवर्तन करने का संकल्प करके ही जाते हैं यह है ब्रह्मा और ब्राह्मन बच्चों की तपस्या का प्रभाव साथ में सेवा की विधी, भिन भिन प्रकार की सेवा बच्चों से प्रैक्टिकल में करा के दिखाई उसी विधियों को अभी विस्तार में ला रहे हो तो जैसे ब्रह्मा बाप के त्याग, तपस्या, सेवा का फल आप सब बच्चों को मिल रहा है ऐसे हर एक बच्चा अपने त्याग, तपस्या और सेवा का वाइब्रेशन विश्म में फैलाई। जैसे साइन्स का बल अपना प्रभाव प्रत्यक्ष रूप में दिखा रहा है। ऐसे साइंस की भी रचता साइलेंस बल है। साइलेंस बल को अभी प्रत्यक्ष दिखाने का समय है। साइलेंस बल का वाइब्रेशन तिव्रगती से फैलाने का साधन है मन बुद्धी की एकागरता। यह एकागरता का अभ्यास बढ़ना जाहिए। एकागरता की शक्तियों द आप दादा आज देख रहे थे कि एकागरता की शक्ति अभी ज़्यादा जाहिए. सभी बच्चों का एक ही द्रिड संकल्प हो कि अभी अपने भाई बहनों के दुख की घटनाई परिवर्तन हो जाएं. दिल से रहम इमर्ज हो. क्या जब साइन्स की शक्ति हलचल मचा सकती है तो इतने सभी ब्राह्मनों के साइलेंस की शक्ति, रहम दिल भावना दवारा वसंकल्प दवारा हलचल को परिवर्तन नहीं कर सकती. जब करना ही है, होना ही है, तो इस बात पर विशेस अटेंशन दो. जब आप ग्रेट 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 फादर के बच्चे हैं, आपके ही सभी बिरादरी हैं, शाखाएं हैं, परिवार हैं, आप ही भक्तों के इस्ट देव हो, यह नशा है कि हम ही इस्ट देव हैं, तो भक्त चिल्ला रही हैं, आप सुन रहे हो, वह पुकार रहे हैं, हे इस्ट देव, आप सुन रहे हो, उन्हों को रिस्पॉंड नहीं करते हो, तो बाप दादा कहते हैं, हे भक्तों के इस्ट देव, अभी पुकार सुनो, रिस्पॉंड दो, सिर्फ सुनो नहीं, क्या रिस्पॉंड देंगे, परिवर्तन का वायुमंडल बनाओ, आपका रिस्पॉंड उन्हों को नहीं मिलता, तो वह भी अलबेले हो जाते हैं, चिलाते हैं, फिर चुप हो जाते हैं, ब्रह्मा बाप के हर कारिय के उत्साह को तो देखा ही है, जैसे शुरू में उमंग था, चाबी जाहिए, अभी भी ब्रह्मा बाप यही शुव बाप से कहते, अभी घर के दरवाजे की चाबी दो, लेकिन साथ जाने वाले भी तो तयार हो, अ अभी साथ जाना है ना, या पीछे पीछे जाना है, साथ जाना है ना, तो ब्रह्मा बाप कहते हैं कि बच्चों से पूछो, अगर बाप चाबे दे, तो आप एवर रेडी हो, एवर रेडी हो, या रेडी हो, रेडी नहीं, एवर रेडी, त्याग, तपस्या, सेवा, तीनो ही पेपर तयार हो गए हैं ब्रह्मा बाप मुस्कुराते हैं कि प्यार के आशु बहुत बहाते हैं और ब्रह्मा बाप वहे आशु मोती समान दिल में समाते भी हैं लेकिन एक संकल्प जरूर चलता कि सब एवरेडी कब बनेंगे डेट देदे में आप कहेंगे कि हम तो एवरेडी हैं लेकिन आपके जो साथी हैं उन्हें भी तो बनाओ या उनको छोड़ कर चल पड़ेंगे आप कहेंगे ब्रह्मा बाप भी तो चला गया ना लेकिन उनको तो यह रचना रचनी थी फास्ट व्रिधी की जिम्मेवारी थी तो सभी एवरेडी हैं एक नहीं सभी को साथ ले जाना है न या अकेले अकेले जाएंगे तो सभी एवरेडी हैं या हो जाएंगे बोलो कम से कम नो लाख तो साथ जाएं नहीं तो राज्ये किस पर करेंगे अपने उपर राज्य करेंगे तो ब्रह्मा बाप की यही सभी बच्चों के प्रती शुभ कामना है कि एवर रेडी बनो और एवर रेडी बनाओ आज वतन में भी सभी विशेश आधीरत्न और सेवा के आधीरत्न इमर्ज हुए एडवांस पाल्टी कहती है हम तो तयार है किस बात के लिए तयार है वह कहते हैं यह प्रत्यक्षता का नगाडा बजाएं तो हम सभी प्रत्यक्ष होकर नई स्रिस्टी की रचना के निमित बनेंगे हम तो आवान कर रहे हैं कि नई स्रिस्टी की रचना करने वाले आवे, अभी काम सारा आपके उपर है, नगाडा बजाओ, आगया, आगया का नगाडा बजाओ, नगाडा बजाने आता है, बजाना तो है ना, अभी ब्रह्मा बाप कहते हैं, डेट ले आओ, आप लोग भी कहते हो ना कि डेट के बिना काम नहीं होता है तो इसकी भी डेट बनाओ डेट बना सकते हो बाप तो कहते हैं आप बनाओ बाप कहते हैं आज ही बनाओ कॉन्फरेंस की डेट फिक्स किया है और यह है इसकी भी कॉन्फरेंस करो ना विदेशी क्या समझते हैं डेट फिक्स हो सकती है डेट फिक्स करेंगे हाँ या ना अच्छा दादी जानकी के साथ राय करके आना अच्छा देश विदेश के चारों ओर के बाप दादा के अती समीब अती प्यारे और न्यारे बाप दादा देख रहे हैं कि सभी बच्चे लगन में मगन हो लवलीन स्वरूप में बैठे हुए हैं सुन रहे हैं और मिलन के जूले में जूल रहे हैं दूर नहीं हैं लेकिन नैनों के सामने भी नहीं समाय हुए हैं तो ऐसे सम्मुख मिलन मनाने वाले, और अव्यक्त रूप में लवलीन बच्चे, सदा बाप समान, त्याग तपस्या और सेवा का सबूत दिखाने वाले, सपूत बच्चे, सदा एक कारता की शक्ती दवारा, विश्व का परिवर्थन गरने वाले, विश्व परिवर्थक उडने वाले डबल लाइट बच्चों को बाप दादा का बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते। रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते। गुड मॉर्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया। नाम है राजस्थान तो राजस्थान से राजे क्वालिटी वाले निकालो प्रजा नहीं राजगराने के राजे निकालो तब जैसा नाम है राजस्थान वैसे ही जैसा नाम वैसे सेवा की क्वालिटी निकलेगी हैं कोई छीपे हुए राजे लोग या अभी बादलों में हैं वैसे जो बिजनस्मेन हैं उन्हों की सेवा पर विशेस अटेंशन दो यह मिनिस्टर और सेक्रेटरी तो बदलते ही रहते हैं लेकिन बिजनस्मेन बाप से भी बिजनस करने में आगे बढ़ सकते हैं और बिजनस्मेन की सेवा करने से उनकी परिवार की माताईं भी सहज आ सकती हैं अकेली माताईं नहीं चल सकती हैं लेकिन अगर घर का स्तंब आ जाता है तो परिवार आपे ही धीरे धीरे बढ़ता जाता है इसलिए राजस्थान को राजे क्वालेटी निकालनी है ऐसे कोई नहीं है ऐसा नहीं कहो थोड़ा ढूंडना पड़ेगा लेकिन है थोड़ा सा उन्हों के पीछे समय देना पड़ता है बीजी रहते हैं न कोई ऐसी विधी बनानी पड़ती है जो वह नस्दीक आवे बाकी अच्छा है सेवा का चांस लिया हर एक जोन लेता है यह ब जाने या नहीं जाने लेकिन जितनी अच्छी सेवा होती है तो दुआएं स्वते निकलती है और वह दुआएं पहुचती बहुत जल्दी है दिल की दुआएं है न तो दिल में जल्दी पहुचती है बाप दादा तो कहते हैं सबसे सहज बुरुशार्थ है दुआएं दो और दुआईं लो, दुआउं से जब खाता भर जाएगा, तो भर पूर खाते में माया भी डिस्टर्ब नहीं करेगी, जमा का बल मिलता है, राजी रहो और सर्व को राजी करो, हर एक किस वभाव का राज जान कर राजी करो, ऐसे नहीं कहो, यह तो है ही नाराज, आप स्व्य आप स्व्य राज को जान जाओ, उनकी नब्ज को जान जाओ, फिर दुआ की दवा दो, तो सहज हो जाएगा, ठीक है ना राजस्थान, राजस्थान की टीचर्स उठो, सेवा की मुबारक हो, तो सहज पुरुश्यार्थ करो, दुआएं देते जाओ, लेने का संकल्प नही करो, देते जाओ, तो मिलता जाएगा, देना ही लेना है, ठीक है ना, ऐसा है ना, दाता के बच्चे है ना, कोई दे तो दे नहीं, दाता बनके देते जाओ, तो आप ही मिलेगा, अच्छा, जो इस कल्प में पहली बार आए हैं, वो हाथ उठाओ, आधे पहले वाले आते है आधे नए आते हैं अच्छा पीछे वाले किनारे में बैठे हुए सभी सहज योगी हो सहज योगी हो तो एक हाथ उठाओ अच्छा विदाई के समय बाप दादा को रत यात्राओं का समाचार सुनाया बाप दादा ने कहा चारों तरफ का यात्राओं का समाचार समय प्रती समय बाप दादा के पास आता रहता है अच्छा सब उमंगुत्सह से सेवा का पार्ट बजा रही हैं भक्तों को दुआई मिल रही हैं और जिन भक्तों की भक्ती पूरी हुई उन्हों को बाप का परीचे मिल जाएगा और परीचे वालों से जो बच्चे बनने होंगे वह भी दिखाई देते रहेंगे बाकी सेवा अच्छी चल रही है और जो भी साधन बनाया है वह साधन अच्छा सब को आकर्शित कर रहा है अभी रिजल्ट में कौन-कौन किस केटेगरी में निकलता है वह मालू पढ़ जाएगा लेकिन भक्तों को आप सब की नजर द्रिष्टी मिली परीचे मिला ये भी अच्छा साधन है अब आगे बढ़कर इन्हों की सेवा कर आगे बढ़ाते रहना जो भी रतियात्रा में सेवा कर रहे हैं अथक बन सेवा कर रहे हैं उन सभी को याद प्यार मौरेश्यस में अपने इश्वरिये विश्व विद्याल्य को नैशनल यूनिटी अवार्ड प्राइम मिनेस्टर दवारा मिला है तो बाप दादने कहा मौरेश्यस में वैसे भी वी आईपी का कनेक्शन अच्छा रहा है और प्रभाव भी अच्छा है इसलिए गुप्त से के बैलेंस दवारा ब्लेसिंग प्राप्त करने वाले सदा प्रसन चित भव श्वासों श्वास याद और सेवा के बैलेंस दवारा ब्लेसिंग प्राप्त करने वाले सदा प्रसन चित भव बाबाने कहा जैसे अटेंशन रखते हो कि याद का लिंक सदा जुटा रहे वैसे स इस को कहते हैं बैलेंसु इस बैलेंस से सदा ब्लेसिंग का अनुभव करते रहेंगे और यही आवाज दिल से निकलेगा कि आश्रवादों से पल रहेंगे, मेहनत से युद्ध से छूट जाएंगे, क्या क्यों कैसे इन प्रशनों से मुक्त हो, सदा प्रसंद चित रहेंगे फिर सफलता जनमसिद्ध अधिकार के रूप में अनुभव होगी। स्लोगन बाप से इनाम लेना है तो स्व्यम से और साथियों से निर्विग्न रहने का सर्टिफिकेट साथ हो। अच्छा। ओम शान्ती अब सुनते हैं आज की अव्यक्त मूरली। इसके लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें।